नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करता हूं आप ही के यूट्यूब चैनल में फ्रेंड्स। तो हम लोग आज डिस्कशन करने वाले हैं मल्टी स्टॉक्स को कवर करेंगे, यानी कि फ्रेंड छह से सात स्टॉक को कवर करने की कोशिश करेंगे फ्रेंड। एंड फ्रेंड यहाँ पर जो रहता है हम लोग ऐसे स्टॉक को डिस्कशन करेंगे जहां पर हमारा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवरेबल बैठ रहा है एंड यहाँ पर हम लोग अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो यहाँ पर हम लोग का अच्छा खासा रिटर्न इन नियर टर्म्स में आ सकता है। फ्रेंड आज निफ्टी में चेक कीजिएगा तो अच्छा खासा पैनिक सेलिंग देखने को मिल रहा है, अच्छी खासी बिकवाली गिरावट देखने को मिल रही है। तो फ्रेंड ऐसे ऐसे समय में होता है क्या ना कि अक्सर गलत स्टॉक्स में पैसा लग जाता है, गलत स्टॉक में पैसा लग जाता है एंड फिर हम अपना पेशेंस को लूज करते हैं। तो फ्रेंड हम लोग ऐसे जगह पे पैसा लगाने की कोशिश करेंगे जहां पर रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवरेबल है, स्टॉप लॉस सपोर्ट हमारा नजदीक में है एंड प्लस यहाँ पर कॉर्पोरेट इवेंट भी है। इस कारण से फ्रेंड पैसा बनने का चांसेस बहुत ज्यादा है। शेयर मार्केट में फ्रेंड नथिंग इज गारंटेड, लेकिन ऐसे जगह पे पैसा लगाएं जहां पर रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवरेबल हो। तो फ्रेंड हम लोग ऐसे स्टॉक को ही डिस्कशन करने वाले हैं आज के दिन में। तो फ्रेंड चलिए स्टार्ट करते हैं with the first company for today जो कि है Reliance Industries. Friend Reliance Industries multi bagger stock है, सबको पता है, लार्ज कैप स्टॉक है एंड प्लस यहाँ पर जो रहता है एक बहुत ही बड़ा कॉर्पोरेट इवेंट यहाँ पर होने वाला है। अभी इसका भाव को चेक कीजिएगा तो two thousand nine thirty two point three zero का है, one point eight zero percent यहाँ पर गिरावट के साथ अभी ट्रेड चल रहा है फ्रेंड। यहाँ पर फ्रेंड मैं बाय ऑन डिप की स्ट्रैटेजी से काम करूंगा एंड फ्रेंड यहाँ पर देखिएगा इसके लिए सपोर्ट जो रहता है 2870 अहम सपोर्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है एंड 2900 जो रहता है एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट का काम करेगा। तो फ्रेंड इस जगह से यहां पर से हम लोग जितना नजदीक यहां से बाई करेंगे तो फ्रेंड रिस्क रिवार्ड रेशियो उतना फेवरेबल रहेगा। तो फ्रेंड उससे काफी नजदीक आ चुका है। तो मैं यहाँ पर बाय ऑन बाय ऑन डिप की स्ट्रैटेजी से काम करूंगा बिकॉज यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा कॉर्पोरेट इवेंट होने वाला है। फ्रेंड जो इवेंट है दैट इज बोनस इशू को लेकर के, बोनस का रेशियो है वो है वन इज टू वन का, यानी कि friend for every one existing share, एक शेयर के बदले में जो रहता है कंपनी एक बोनस शेयर इशू करने वाली है। आसान शब्दों में एक शेयर के बदले में एक बोनस शेयर कंपनी इशू करेगी। एंड फ्रेंड इसका जो रहता है रिकॉर्डेड कंपनी जल्द बताएगी, will be intimated separately. Friend यहाँ पर एक कंपनी ने एक और चीज का अनाउंसमेंट किया है, देख सकते हैं वो है कि कब तक ये बोनसेस आपके डीमैट अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। तो इनका कहना है कि फ्रेंड ऑन और बिफोर, ऑन या और बिफोर फर्स्ट नवंबर 2024, एक नवंबर से पहले ये हो जाएगा, ये पूरा प्रोसेस कंप्लीट। सो हम लोग इससे अनुमान लगा सकते हैं कि इसका रिकॉर्ड जो रहता है 15 से 18 के बीच में होना चाहिए, बिकॉज बोनस शेयर्स को क्रेडिट होने में रिकॉर्ड डेट से चेक कीजिएगा तो रिकॉर्ड डेट से बोनसेस को आने में 15 दिन का टाइम लगता है। तो हम लोग अनुमान लगा सकते हैं कि रिकॉर्ड डेट इस बीच में होना चाहिए। सो फ्रेंड इसलिए मैं यहाँ पर बाय ऑन डिप की स्ट्रैटेजी से काम करूंगा क्योंकि डेट भी थोड़ा दूर है। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड नेक्स्ट कंपनी जो कि आपका Rites, यहाँ पर देख सकते हैं इसका भाव चला है six hundred sixty two point six zero का, यहाँ पर देख सकते हैं zero point two nine percent गिरावट के साथ अभी ट्रेड चल रहा है। यहाँ पर भी फ्रेंड मैं बाय ऑन डिप की स्ट्रैटेजी से काम करूंगा। सपोर्ट इसके लिए 645 का है, स्टॉप लॉस 590 थोड़ा दूर का है। एंड फ्रेंड यहाँ पर दो कॉर्पोरेट इवेंट है, एक तो डिविडेंड को लेकर के, दूसरा बोनस को लेकर के। तो फ्रेंड यहाँ देखिए बताया जा रहा है कि फाइनल डिविडेंड जो रहता है वो अप्रूव होगा कब, एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूवल होगा। एंड एनुअल जनरल मीटिंग का जो डेट फिक्स किया गया वो है बारह सितंबर, ट्वेल्व सितंबर 2024 का फिक्स किया गया। एंड इस डिविडेंड का जो रिकॉर्ड डेट है वो भी फिक्स किया गया बीस सितंबर, ट्वेंटी सितंबर 2024 इसका रिकॉर्ड डेट फिक्स किया गया है। एंड फ्रेंड दूसरा इंपॉर्टेंट इवेंट है that is related to bonus. Bonus का रेशियो जो कंपनी ने फिक्स किया वो है वन इज टू वन का, यानी कि friend for every one existing shares, एक शेयर के बदले में कंपनी इशू करेगी वन इक्विटी शेयर्स इशू करेगी, एक बोनस इशू करने वाली है। आसान शब्द में एक शेयर के बदले में एक बोनस कंपनी इशू करेगी। एंड इसका रिकॉर्ड डेट देखिए 20 सितंबर, ट्वेंटी सितंबर 2024 यहाँ पर बताया जा रहा है। मूव करते हैं फ्रेंड नेक्स्ट कंपनी की ओर, जहां देख सकते हैं नाम है Phoenix मिल। एंड यहाँ पर देखिए इसका भाव चल रहा है three thousand six hundred twenty point four five का, zero point seven seven percent यहाँ पर उछाल के साथ ट्रेड चल रहा है। इसके लिए सपोर्ट रहेगा फ्रेंड 3400 का। और यहाँ पर मैं बाय एंड डिप की स्ट्रैटेजी से काम करूंगा। यहाँ भी बहुत ही बड़ा कॉर्पोरेट इवेंट होने वाला है, that is bonus. And bonus का रेशियो जो कंपनी ने फिक्स किया है, देखिए वो बताया जा रहा है कि for every one existing fully paid up equity shares, एक शेयर के बदले में जो रहता है company one new fully paid up equity share issue करेगी। आसान शब्द में एक शेयर के बदले में एक बोनस कंपनी इशू करेगी। एंड फ्रेंड इसका रिकॉर्ड डेट देखिए फिक्स किया गया वो है ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर 2024 फिक्स किया गया है। ध्यान दीजिएगा फ्रेंड, ये डे जो है वो सैटरडे है, सैटरडे को मार्केट बंद रहता है, तो फिर इसका एक्स डेट एक दिन पहले का हो जाएगा, यानी 20 सितंबर को ये एक्स हो जाएगी। इस दिन आपको इसके प्राइस में अच्छा खासा एडजस्टमेंट देखने को मिलेगा। सो फ्रेंड लास्ट डेट क्या रहेगा, last date to buy share रहेगा आपका नाइनटीन सितंबर, उन्नीस सितंबर तक जो भी शेयर को खरीद करके रिकॉर्ड डेट तक रखेंगे वो इस कॉर्पोरेट इवेंट के लिए एलिजिबल रहेंगे। सो फ्रेंड मूव करते हैं नेक्स्ट कंपनी की ओर। देख सकते हैं नाम है varun beverages, 1491.95 का भाव चल रहा है, एक परसेंट का यहाँ पर अच्छा खासा गिरावट देखने को मिल रहा है। इसके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा फ्रेंड 1476 पहला, दूसरा 1450 के रेंज में। मैं यहाँ पर बाय एंड डिप की स्ट्रैटेजी से काम करने वाला हूँ। रीजन बैन क्या है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही बड़ा कॉर्पोरेट इवेंट होने वाला है, डेट काफी नजदीक आते चला जा रहा है। फ्रेंड यहाँ पर देखिए जो कॉर्पोरेट इवेंट है that is sub division split होने वाला है। स्प्लिट यानी कि शेयर, शेयर जो आप होल्ड करें वो मल्टीपल शेयर्स में टूट जाएंगे, कन्वर्ट हो जाएंगे। सो फ्रेंड जो शेयर अभी आप होल्ड करें एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर्स, उसका फेस वैल्यू 5 है, वो सब डिवाइड स्प्लिट होने के बाद इसका फेस वैल्यू चेंज हो जाएगा, 2 में चेंज हो जाएगा। एंड फ्रेंड इसका इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड डेट जो कंपनी ने फिक्स किया वो है बारह सितंबर, ट्वेल्थ सितंबर 2024 इसका रिकॉर्ड डेट फिक्स किया गया है। So friend last date to buy share क्या रहेगा, सो ग्यारह सितंबर तक जो भी शेयर को खरीद करके रिकॉर्ड डेट तक रखेंगे वो इस कॉर्पोरेट इवेंट के लिए एलिजिबल रहेंगे। एंड फ्रेंड यहाँ पर फेस वैल्यू चूंकि 5 से चेंज हो रहा है तो यहाँ पर फ्रैक्शन शेयर्स का प्रॉब्लम आ सकता है। मैंने कई वीडियो में इसको आपको समझाया है। तो फ्रैक्शन शेयर से बचने के लिए आप अगर अभी खरीदते हैं या फिर मेरी वीडियो को पहली बार अगर आप वॉच कर रहे हैं तो ध्यान दीजिएगा मल्टीपल ऑफ 2 में, दो के मल्टीपल में ही शेयर को खरीदेगा तो फ्रैक्शन शेयर्स का कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, मूव करते हैं नेक्स्ट कंपनी की ओर। नाम देख सकते हैं वो है NBCC। 178.85 का भाव चल रहा है, 2% का यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रहा है। सपोर्ट है फ्रेंड 175 के रेंज में। मैं यहाँ पर बाय एंड डिप की स्ट्रैटेजी से काम करने वाला हूँ। रीजन बयान क्या है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही बड़ा कॉर्पोरेट इवेंट होने वाला है। एंड यहाँ पर जो इवेंट है that is bonus. Bonus का रेशियो जो कंपनी ने फिक्स किया वो है वन इज टू टू का, यानी कि friend for every two share, दो शेयर के बदले बदले में company one new share issue करने वाली एक बोनस इशू करेगी। आसान शब्दों में दो शेयर के बदले में एक बोनस कंपनी इशू करेगी। एंड इसका रिकॉर्ड डेट जो कंपनी ने फिक्स किया है वो है सात अक्टूबर, सेवंथ अक्टूबर 2024 इसका रिकॉर्ड डेट फिक्स किया गया। सो फ्रेंड यहाँ पर ध्यान दीजिएगा मंडे ये, ये दिन है, तो फ्रेंड इसका last date to buy share क्या रहेगा, फ्रेंड फोर्थ अक्टूबर इसका रहेगा last date to buy, because friend Monday का दिन में तो इसका रिकॉर्ड डेट बताया जा रहा है, तो संडे का दिन मार्केट क्लोज रहेगा, सैटरडे के दिन में मार्केट क्लोज रहेगा, तो फ्राइडे का दिन में अगर आप इस शेयर को खरीदते हैं यानी कि फोर्थ अक्टूबर को खरीदते हैं तो आप इस कॉर्पोरेट इवेंट के लिए एलिजिबल रहिएगा। एंड फ्रेंड्स इसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट चीज है वो है मल्टीपल ऑफ टू, दो के मल्टीपल में खरीदे, दो चार छह आठ खरीदेगा तो फ्रेंड आपको इस कॉर्पोरेट इवेंट का पूरा बेनिफिट मिलेगा, बिकॉज इसका रेशियो क्या है वन इज टू टू का है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड नेक्स्ट कंपनी को, नाम देख सकते हैं वो है आपका Vedanta limited. 461.95 का भाव चल रहा है, वन परसेंट का यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रहा है। फ्रेंड यहाँ पर इसके लिए सपोर्ट 450 के रेंज में है। मैं यहाँ पर बाय एंड डिप की स्ट्रैटेजी से काम करूंगा। रीजन बिहाइंड क्या है कि यहाँ पर बहुत ही बड़ा कॉर्पोरेट इवेंट होने वाला है एंड यहाँ पर जो इवेंट है दैट इज डिविडेंड. कंपनी ने थर्ड इंटरिम डिविडेंड का अनाउंसमेंट किया है, बीस रुपए ट्वेंटी रुपीज पर शेयर का कंपनी ने डिविडेंड का अनाउंसमेंट किया है। एंड इसका रिकॉर्ड डेट देख सकते हैं, वो बताया जा रहा है tenth September, tenth September two thousand twenty four. So friend last date to buy share क्या रहेगा, नाइन्थ सितंबर, नौ सितंबर तक जो भी शेयर को खरीद करके रिकॉर्ड डेट तक रखेंगे वो इस कॉर्पोरेट इवेंट के लिए एलिजिबल रहेंगे। मूव करते हैं फ्रेंड नेक्स्ट कंपनी जो कि आपका matrimony डॉट कॉम, यहाँ पर अभी इसका भाव चल रहा है eight hundred three point nine zero का, zero point four six percent यहाँ पर गिरावट के साथ ट्रेड चल रहा है। इसके लिए सपोर्ट रहेगा फ्रेंड सात सौ सत्तर के रेंज में सपोर्ट है। मैं यहाँ पर बाय एंड डिप की स्ट्रैटेजी से काम करूंगा। फ्रेंड यहाँ भी बहुत ही बड़ा कॉर्पोरेट इवेंट होने वाला है बायबैक को लेकर के। एंड यहाँ देखिए कंपनी ने अप्रूव किया है 72 करोड़ का, यहाँ पर देखिए बायबैक का यहाँ पर अनाउंसमेंट हो रहा है, बायबैक का साइज है। एंड यहाँ पर बायबैक किस किस प्राइस में बाइक कर रही है कंपनी, तो एक हज़ार पच्चीस, one thousand twenty five पर शेयर में यहाँ पर कंपनी बायबैक कर रही है। तो इशू इसका जो बायबैक का प्राइस फिक्स किया गया है जो कि 27.5% यहाँ पर प्रीमियम में है। तो फ्रेंड यहाँ पर कंपनी आपके शेयर को 1025 में बाई करेगी, इसका एंटाइटलमेंट रेशियो वगैरह कंपनी जल्द अनाउंस करेगी। तो सो फ्रेंड ये था complete update regarding all the stocks, जहां पर मुझे रिस्क रिवॉर्ड रेशियो जो रहता है ना मुझे फेवरेबल नजर आ रहा है, इसलिए मैंने आपको बता दिया। मैं कोई बाय एंड सेल रिकमेंडेशन आपको यहाँ पर नहीं दे रहा हूँ। तो फ्रेंड आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.